होगा हम उतने दिन बैठेंगे। तो वो एक दो लोग जो निराश हो रहे हैं कि बिहार का नाम नहीं है, तो आप निराश मत होइए। आपका जो है वो हार्दिक स्वागत है यहाँ पर, आइएगा इसमें बैठिएगा। और दूसरी एक और बड़ी बात कि हम ये कह रहे थे कि यहाँ पर लोग जो है वो इकट्ठा हो गए हैं और EPFO के ऑफिस को घेरने की पूरी जो है वो एक प्रक्रिया जो है वो पूरी तरीके से तैयार कर ली गई है, सारी चीज़ें एक एकजुट कर ली गई हैं और कई चीज़ों को ध्यान में भी रखा गया है। जैसे कई बार हमने कहा कि कई चीज़ों को ये ध्यान में रख नमस्कार, आप देख रहे हैं Mini Sansad और मैं हूं प्रिया। आपको बता दें कि पिछले दिन लास्ट डे जो कल बीता उसमें जो आप लोगों ने देखा वो इंडिया गेट की वीडियो थी और तमाम लोग जिनसे आप लोगों के सवाल थे उन सारे सवालों को हमने उनके सामने रखा, पूछा, आप लोगों ने उनसे बातचीत किया और देखा भी। बहुत सारे लोग जो थे वो उन्होंने ऑनलाइन उनसे बात की और बहुत सारे ऐसे लोग, तमाम लोग जो आ, कुछ दिन पहले तक हमको जो है वो वीडियो में देख रहे थे, उन्होंने हमको जो है वो कल उनसे मेरी वहाँ पर बातचीत हुई, मुलाकात हुई और उन तमाम सवालों का जवाब जो है वो हमने उनको भी दिया और उनके सवालों के जवाब जो है वो हमने अशोक जी से भी दिया। अब कल जो है वो 12 तारीख है, जिस दिन का हम लोग इंतज़ार कर रहे थे, जिस दिन के लिए हम पिछले कई दिनों से आप लोगों को बता रहे थे कि इसके लिए आप लड़ेंगे, इसके लिए आप लड़ते रहिए, तो वो दिन जो है वो आ गया है। और कल सुबह बहुत सारे ऐसे ऑफिसेज जो हैं वो चाहे वो पूरे उत्तर प्रदेश के हो, कई बार हम रिपीट करके कह रहे हैं और कई बार हमने कह भी दिया आप लोगों से कि उन सारे ऑफिसेज को जो है वो घेरने की, सारे में ये आ जाता है ना कि जो मंत्रालय हैं, जो EPFO के ऑफिस हैं, उनको घेरने की कोशिश की जाएगी और उनको कोशिश ही नहीं, यकीन मानिए किया भी जाएगा। तो आ, कल का जो समय है वो आप लोगों के लिए बेहद खास है और इस पर आप लोग जो है वो गौर करिएगा। और कल जो आ, सर से मेरी बातचीत हुई, हमने उनसे कई सवाल पूछे, उनमें से एक सवाल जो है वो सबसे बड़ा बेसिकली कहेंगे, इसलिए बड़ा कहेंगे ना क्योंकि कमेंट कमेंट के ज़रिए जो है वो सवाल आते रहते हैं। तो वो सवाल ये था कि अशोक जी जो है वो किसी राजनीतिक कुर्सी के लिए लड़ रहे हैं। जवाब वहाँ से ये मिला कि देखिए हम किसी राजनीतिक कुर्सी के लिए नहीं लड़ रहे हैं और सबसे बड़ी बात होती है कुर्सी पाना, सबसे बड़ी बात नहीं है, सबसे बड़ी बात होती है किसी के दिल में जगह बनाना। वो जगह जो है वो तमाम लोगों के दिल में है और अशोक जी जो अपने लिए नहीं लड़ रहे थे, उन्होंने कल ये भी कहा और वीरेंद्र जी ने भी यही कहा कि अशोक जी जो है वो अपने लिए नहीं लड़ रहे हैं, वो जो है वो रिटायर्ड कमांडर है, वो उन लोगों के लिए लड़ रहे हैं जो अब इतने दिनों से परेशान हैं, वो तमाम लोग जो इतने दिनों से कहीं ऐसी जगह पर बैठे हुए हैं जिनके लिए कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है कि आगे कदम उठा सके, जिनके साथ कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो उनके लिए संघर्ष कर सके। तो उन सारी चीज़ों को आ, हम आगे लेकर के आ रहे हैं और हम ये बताने की कोशिश कर रहे हैं, ये लोगों को जताने की कोशिश कर रहे हैं, ये लोगों को समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि हम जो है वो आप लोगों के साथ हैं, हम जो है वो आप लोगों से कंधे से कंधा मिलाकर चल रहे हैं। और तमाम ऐसे लोग, बहुत सारे ऐसे लोग जिन्होंने जिनसे कल जब मेरी मुलाकात हुई तो उनके जो भाव थे वो इस तरीके से थे ना जैसे हम जो है वो उनके लिए हमने क्या कर दिया हो। और उन लोगों ने भी हमसे बातचीत करने की कोशिश की और ये बताया कि कितने सारे लोग जो हैं वो पहले से दिल्ली में आ गए हैं। हमने बताया नहीं था कि आप लोगों में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो दिल्ली में आ गए हैं। तो कल दस तारीख थी और कल नौ तारीख थी और ऐसे में क्या है बहुत सारे लोग पिछले सा मतलब कल के एक दिन और पहले अगर जाएँगे तो छः सात आठ तारीख से ही लोग यहाँ पर आने शुरू हो गए थे। कल भी हमको लोग मिले, परसों भी हमको लोग मिले थे यहाँ पर जंतर-मंतर पर। और अगर आप यहाँ से थोड़ा सा बाहर निकलेंगे तो वो सारे लोग जो है वो इसके आसपास रह रहे हैं। वो सारे लोग जो ये कोशिश कर रहे हैं कि हम फिर से अपनी चीज़ों को यहाँ पर रखें। और एक सवाल और लोगों का छूट रहा था, अ, मुझे शायद नाम नहीं याद है उनका, उनका ये सवाल था कि बिहार को क्यों छोड़ा गया। तो जब बिहार का हमने उनसे ये जवाब दिया, जब हमने बिहार से उनसे पूछा कि आखिर बिहार को क्यों छोड़ दिया गया, क्यों लोग जो है ये कह रहे हैं कि क्या बिहार में ईपीएस के लोग नहीं है क्या बिहार में, तो अशोक जी ने कहा कि वहाँ के लोग जो हैं, वहाँ के जो मेन मुखिया हैं, जो हमारे NAC के लोग हैं, उनसे हमारी बातचीत चल रही है। और नीचे नोट में अगर आप उसको देखेंगे जो लिस्ट आप लोगों के पास गई है, नीचे नोट में एक और लिखा हुआ है उसमें कि अगर किसी भी राज्य का नाम जो है वो छूट रहा है कोई, तो वो शामिल हो सकते हैं। वो ज़रूरी नहीं है कि बिहार का नाम जैसे उस लिस्ट में नहीं है, तो ऐसा नहीं है कि बिहार के लोगों को जो है वो यहाँ पर आने की मनाही है। वो इवन जिसके पास जिसका नाम नहीं है वो तो किसी भी दिन आ सकता है, उसके लिए कोई बंदिशें ही नहीं है। और जब हम छोटे थे तो एक कहानी जो है वो सुनाई जाती थी कि एक माँ होती है, वो क्या करती है, वो सारे सा, उनके पास दो कोई तीन सामान होता है, खाने वाली कोई चीज़ होती है, और उनके पास चार बच्चे होते हैं। तो वो क्या करती है, वो तीन को तो एक एक करके दे देती हैं और उन तीनों से ये कहती है कि अपने में से थोड़ा थोड़ा चौथे वाले को देना। तो वो जो चौथा वाला होता है वो तीन, अगर आप देखेंगे इसको तो वो मतलब फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों का जो है उसके तीनों के पास से उनको शेयर मिलता है और उसका जो हिस्सा होता है वो उन तीनों से ज़्यादा हो जाता है। तो ये जो बिहार है, अगर आप इसको इस तरीके से लेंगे कि बिहार का अगर कोई स्पेसिफिक नाम नहीं है, देखिए स्पेसिफिक नाम होने में दो चीज़ें हैं यहाँ पर, एक तो स्पेसिफिक नाम दे दिया गया है, आपके लिए एक दिन जो है वो निश्चित कर दिया गया है, तो इसमें ये है कि आज आपका दिन है, आपके यहाँ के लोग आएंगे।
अब दूसरे दिन का बहुत ही कुछ बहुत ही कम लोग ऐसे होते हैं जो ये सोचते हैं कि भाई आज जो है वो मध्य प्रदेश का दिन है, वहाँ पर उनको जो है वो क्रमिक अनशन पर बैठना है तो आज हम जो है उत्तर प्रदेश के लोग चलते हैं। लेकिन जो बिहार के लोग हैं या फिर ऐसे राज्य के लोग हैं जिनका नाम वहाँ पर नहीं है तो वो ये सोचते हैं कि हमारा तो नाम नहीं है तो हम आज भी चलते हैं, कल भी चलते हैं, यानी कि उनकी, उनका जो कंटिन्यूसली उनकी जो लगातारता है वो बनी रहती है और वो यकीन मानिए यहाँ पर आकर बहुत सारे ऐसे बिहार के लोग जो हमको यहाँ पर कल मिले थे, जिन्होंने हमसे ये कहा कि आ, हम तो पच्चीसों दिन बैठेंगे, जितने दिन जो है क्रमिक अनशन होगा हम उतने दिन बैठेंगे। तो वो एक दो लोग जो निराश हो रहे हैं कि बिहार का नाम नहीं है तो आप निराश मत होइए। आपका जो है वो हार्दिक स्वागत है यहाँ पर, आइएगा इसमें बैठिएगा। और दूसरी एक और बड़ी बात कि हम ये कह रहे थे कि यहाँ पर लोग जो है वो इकट्ठा हो गए हैं और EPFO के ऑफिस को घेरने की पूरी जो है वो एक प्रक्रिया जो है वो पूरी तरीके से तैयार कर ली गई है, सारी चीज़ें एक एकजुट कर ली गई हैं और कई चीज़ों को ध्यान में भी रखा गया है। जैसे कई बार हमने कहा कि कई चीज़ों को ये ध्यान में रखा गया है कि कैसे आप जो है उन तमाम समस्याओं से लड़ेंगे, कैसे आप जो है उन तमाम चीज़ों को एक बार गौर करेंगे कि ये जो समस्याएँ हैं ये कल हमको ना हो। जैसे समय को लेकर के आपके पास जो है वो एक टाइम होना चाहिए कि भाई इतने टाइम पर हम इतने लोग वहाँ पर इकट्ठा हो जाएँगे, कहीं ऐसा ना हो कि भाई दो चार आठ बजे इकट्ठा हो रहे हैं, फिर दो चार दस बजे इकट्ठा हो रहे हैं, दो चार बारह बजे इकट्ठा हो रहे हैं। तो क्या है कि अगर आप अपने राज्य के कोई मेन मुखिया हैं या फिर आप अगर मेन नहीं है, अगर आप वहाँ के मेंबर हैं, तो एक बार अपने जो सीनियर हैं जो आपके उन मेन तो देखिए कोई नहीं होता है जो उसको लीड कर रहे हैं बेसिकली, एक बार उनसे कांटेक्ट करिए और ये जानिए कि हमको कितने बजे एट अ प्लेस वहाँ पर कितने बजे उपस्थित हो जाना है। तो अगर आप इस उपस्थिति को देखेंगे तो मुझे लगता है एकजुटता जो है वो आप में बनी रहेगी। इसी के साथ जगह भी एक, एक तो सबसे बड़ा मैटर करता है टाइम, टाइम पे आप लोग जो हैं वो इकट्ठा हो जाइए। दूसरा मैटर करता है ना कि किस जगह पर इकट्ठा हो जाता है, हो जाना है। जब बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन रहती है कि हम कब कहाँ कितने बजे इकट्ठा होंगे, तो कब तो हमने बता दिया, कहाँ इकट्ठा होंगे ये आप अपना जो एक आपका टाइम है, अपना जो एक आपका मतलब सेंटर पॉइंट है या जहाँ आपके जो है जो लीड करने वाले हैं उन्होंने जहाँ आपको बताया तो वहाँ पर इकट्ठे होने की कोशिश करिए, उस जगह पर उस समय से इकट्ठा होने की कोशिश करिए। और दूसरा ये आप ये कोशिश करिए कि अगर आप अकेले हैं तो आपके साथ कम से कम तीन से चार लोग और हों तो बड़ी अच्छी बात है, क्योंकि जितने ज़्यादा लोग आप रहेंगे, जितने ज़्यादा संख्या आपके पास रहेगी, तो वो कहा जाता है ना कि जिसकी जितनी संख्या भारी, तो अगर आपकी संख्या वहाँ पर ज़्यादा है तो जो लोग होंगे वो ये सोचेंगे कि ईपीएस के लोग जो हैं वो अभी वहीं नहीं बैठे हुए हैं, कोने में ही नहीं बैठे हैं, वो निकल कर बाहर आ रहे हैं, वो अपने हक के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। तो दूसरी ये चीज़, और तीसरी ये कि देखिए यहाँ दिल्ली में अक्सर ये होता है कि अगर कोई किसी ऑफिस को घेरने की कोशिश करता है या कहीं पर जाने की कोशिश करता है तो यहाँ की जो लोकल पुलिस होती है वो डिटेन कर लेती है। तो डिटेन करने के बाद यहाँ की तो स्थिति है कि ले जाकर रेलवे स्टेशन के आसपास छोड़ देती है या फिर एक ऐसी जगह पर छोड़ देती है जहाँ जहाँ बड़ा सुनसान हो, जहाँ से आपको उस पॉइंट पर आने के लिए कम से कम आठ से दस घंटे लगे। तो आ, उसको भी ध्यान में रखिए जहाँ पर आपको कोई लेके जा रहा है या कोई भी पुलिस जो है वो लेके जा रही है तो उस पर आप सतर्क रहिए। ये देखिए हम कहाँ पर हैं, किसके साथ हैं और जो यहाँ पर लोग बैठे हुए हैं, जो सेंटर में लोग आपके साथ बैठे हुए हैं, वो जो है वो पूरी लगन के साथ लड़ाई को लड़ रहे हैं। और उन्होंने ये भी कल अशोक जी ने एक बात बड़ी अच्छी कही, उन्होंने कहा कि अंतरिम बजट जो है वो अभी पेश होगा और उसको लेकर सरकार पेश करेगी और उसको लेकर के अगर अगर तब तक मतलब उन्होंने जनवरी तक का एक और अपना जो है आगे की एक टाइमिंग बनाई है और आगे की एक एक बॉर्डर बनाया है कि अगर जनवरी तक हमारी बातों को नहीं सुन लिया जाता है तो हम आगे की रणनीति क्या होगी वो अब हम तय करेंगे। हमने बहुत मना लिया सरकार को, हमने बहुत कोशिश कर ली, अब आगे जो है वो सरकार बैठेगी कुर्सी पर कि नहीं बैठेगी ये EPS 95 के लोग तय करेंगे। तो देखिए EPS 95 के लोग, हमने उनसे ये भी पूछा कि क्या आप लोग जो है वो खुद में चुनाव लड़ेंगे, क्या EPS 95 का कोई जो व्यक्ति है वो आगे बढ़कर राजनीति में आगे आएगा? तो उन्होंने कहा देखिए हम आगे तो नहीं आ सकते हैं क्योंकि जो ईपीएस के लोग हैं वो कहीं एक जगह पर नहीं हुए हैं, कहीं एक जगह के इकट्ठा नहीं है, वो पूरे भारत देश के हैं। तो आ, हम किसी राजनीतिक पार्टी से तो नहीं जुड़ रहे हैं, हमारा जो मैटर है वो किसी राजनीति से जुड़ा हुआ नहीं है, ना हम किसी राजनीतिक लोगों के लोगों से इतना इस तरीके से कनेक्ट हैं कि हम वहाँ पर वो हमारे लिए आएँ और हम उनके लिए प्रचार करें, उनका प्रचार करें। और ना ही हम जो है वो चुनाव लड़ने की कोशिश में हैं, ना हम ये चाहते हैं कि हमको कोई कुर्सी पकड़ाए अपनी। लेकिन हाँ, हम ये ज़रूर चाहते हैं कि ये जो गरीब हैं, हम ये ज़रूर चाहते हैं कि ये जो बुजुर्ग लोग हैं एक बार ये अपने घर पर रहें। और दूसरा कि हम आपको बता दें 22 जनवरी को जो है वो राम मंदिर में अयोध्या में जो है वो राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा है, तो उसको लेकर भी उन्होंने एक जो है बात की। उन्होंने कहा कि भगवान राम के राज में, राम मतलब उस समय में तो कोई भूखा नहीं रहता था भगवान के यहाँ, तो क्या ये ये, ये आखिर कैसा राम राज है? सरकार कह रही है कि ये राम राज, तो ये आखिर कैसा राम राज है जिसमें जो है वो बुजुर्गों का सम्मान नहीं किया जा रहा है और जिसमें जो है वो कोई किसी की इज्जत नहीं कर रहा है, ये आखिर कैसा राम राज है? मतलब एक बार आप खुद सोचिए ना, आप आप कह रहे हैं कि ये राम राज है, तो क्या भगवान राम ये चाहते थे कि हमारे जो बुजुर्ग हैं, हमारे जो बड़े हैं वो भूखे सो जाएं? क्या वो बुजुर्ग ये चाहते, क्या वो भगवान ये चाहते थे कि हमारे बुजुर्गों की कोई इज्जत ना करे? क्या वो भगवान ये चाहते थे कि बुजुर्गों को घर से निकाल दिया जाए? ऐसा नहीं था ना। तो फिर ये सरकार क्या चाह रही है? क्या ये आखिर मतलब अगर आप देखेंगे चारों तरफ से तो ये ये कैसा रामराज है, ये समझ में नहीं आ रहा है। एक तरफ तो आप रामराज की बात करते हैं, दूसरा आप बुजुर्गों का सम्मान नहीं करते हैं।
और कहा जाता है ना कि देश, किसी भी देश को अगर प्रगति पर ले जाना है, उन्नति करवाना है उस देश को, तो उसमें जो है वो बुजुर्गों की आ, उनकी कहने, उनकी बातों को मानना चाहिए, उनका जो कहना है उसको मानना चाहिए। लेकिन यहाँ से तो एकदम उल्टा हो रहा है, यहाँ तो बुजुर्गों को घर से बाहर निकाल दिया जा रहा है। यहाँ पर तो सरकार खुद कोशिश कर रही है कि उनको बाहर निकाल दें। और उन तमाम वादों का क्या, उन तमाम बातों का क्या जो सरकार बार बार कह रही है? क्या हम ये समझ लें कि सरकार की बातों की वैल्यू नहीं है? क्या सरकार खुद ही अपनी बातों की वैल्यू जो है वो छोड़ रही? ऐसे तमाम सवाल हैं। और उन्होंने कहा कि 22 जनवरी को जब सरकार जो है वो प्राण प्रतिष्ठा वहाँ का आयोजन करवा रही है और भगवान राम दोबारा से एक बार फिर से अयोध्या में विराजमान होंगे, तो क्या जो दिवाली मनाने कह रहे हैं कि दिवाली मनाएंगे, दीप जलाएंगे, तो क्या जब यहाँ किसी का दिल जलेगा, अब सोचिए वो वो बुजुर्ग हैं, वो इतने जब परेशान रहेंगे तो वो लोग कैसे खुश रहेंगे? जो भगवान है, क्या क्या भगवान ये चाहते हैं कि हमारे जो बुजुर्ग हैं उनको दुखी करके हम खुश रहें? क्या भगवान, जब जब भगवान का राम राज था, जब वाकई में भगवान का राम राज था, तब ये स्थिति थी कि बुजुर्ग घर से बाहर थे? क्या तब ये स्थिति थी कि आ, उनकी कोई इज्जत नहीं करता था? क्या तब ये स्थिति, ऐसा नहीं था ना? तो आज जब ये राम राज है, आज जब सरकार बात कर रही है राम राज की, तो उन लोगों का क्यों दिल दुखाया जा रहा है? क्या दिवाली पर वहां तेल जलाने की बात हो रही है, यहाँ बुजुर्ग जो है वो सड़क पर खड़े हुए भूखे प्यासे मर रहे हैं? क्या जो है उनके पास ये स्थिति नहीं है कि इस ठंडी में जब जब जो है वो भगवान के पास भी देखे, कोई मूर्ति होती है उसके पास भी लोग हीटर लगाते हैं और इसलिए लगाते हैं ना कि हमारे भगवान को सर्दी ना लगे। तो उस माता पिता का क्या होगा जिसको कहते हैं कि भगवान का स्वरूप है? क्या क्या उनको खाने पीने की ज़रूरत नहीं होती है? क्या उनको जो है वो रजाई की ज़रूरत नहीं होती है? अगर उनको इन सारी चीज़ों की ज़रूरत है तो फिर किस तरीके से आ, किनारे कर दिया जा रहा है, किस तरीके से एक कोने में बिठा दिया जा रहा है? और कुछ लोगों की स्थिति तो ये है कि उनको कोना भी घर का नहीं दिया जा रहा। तो वो तमाम ऐसे सवाल, वो तमाम ऐसी बातें, जब लोग जो है वो परेशान हैं, जब लोग जो है वो इतने परेशान हैं कि वो इस ठंडी में, यकीन मानिए अगर आप घर से बाहर निकलेंगे तो ये जो ठंडी हवा है वो इस तरीके से चल रही है कि आप परेशान हो जाएंगे। इस तरीके से इतनी हवा तेज चल रही है कि जो है आ, कपड़े पहनने के बाद भी स्थिति होती है। तो उन बुजुर्गों का क्या होगा जो नंगे पाँव यहाँ पर आए थे? बहुत सारे लोग कल आए थे, वो नंगे पाँव थे, वो ये कह रहे थे कि हमारे पास तो चप्पल भी नहीं है पहनने के लिए। तो मतलब जिसके पास ये स्थिति नहीं है तो क्या उसकी गिनती सिर्फ वोट देने के लिए है? क्या सरकार जो है वो इतनी जुमलेबाज है कि वो ये कह देती है कि भाई वोट देने के लिए तो आप कहती है आपका जूता हमारा सर, ये ये सरकार कह रही है कि अगर हमने आपका काम नहीं किया तो आप अपने जूते से हमारे सर पर मारिएगा, और जब काम खत्म हो जाता है तब तो वो पलट के देखती भी नहीं है।
क्या वो प्रधानमंत्री जो खुद सीनियर सिटीजन होने वाले हैं, वो इनकी इनको ध्यान नहीं दे रहे हैं, इनको एक किनारे कर दे रहे हैं? मतलब तमाम ऐसे सवाल जो हैं वो इन लोगों के पास आते हैं और तमाम सवालों के जवाब जो है वो वो एक बॉर्डर तक जवाब रह जाते हैं और उसके बाद वो व्यक्ति खुद से अपने लिए एक बॉर्डर बना लेता है कि सरकार अब तो सुनेगी। मतलब कहीं ना कहीं वो जैसे इकतीस तारीख थी, इकतीस तारीख को उन्होंने कहा कि भाई हमारी बात सुन ली गई, फिर क्या ये सरकार जो वो घोर घुमा रही है, क्या इसके मंत्री जो है वो इस तरीके से इस चक्कर में डाल रहे हैं लोगों को कि ना आप निकलिए आगे, ना आप जाइए, ना वो हाँ कर रहे हैं ना ना कर रहे हैं। क्योंकि अगर वो हाँ कर रहे होते तो अब तक उनका काम हो गया होता और अगर ना कर रहे होते तो उनकी उम्मीदें खत्म हो गई होती। तो इसीलिए कल जो 12 तारीख का दिन है, जो 12 जनवरी का दिन है, उस पर आप लोग पूरी तरीके से लड़े रहिए, डटे रहिए और तब तक डटे रहिए जब तक आपको लगे कि अब की बार सरकार मान नहीं जाती है। क्योंकि कब तक आप जो है वो लड़ते रहेंगे, कब तक आप जो है वो परेशान होते रहेंगे, कब तक आप जो है वो उन चीज़ों के लिए इकट्ठा होते रहेंगे कि सरकार अब मेरी बातों को सुनेगी, सरकार अब मेरी बातों को सुनेगी। सात आठ सालों से अगर कुछ नहीं सुनी है वो, सात आठ सालों से अगर आपको जो है वो एक साइड में ही करती जा रही है, तो क्या अब वो दिन आ गया है, क्या वो साल आ गया है जब सरकार की कुर्सी छीनने की बात हो रही है? तीन बार से ऐसा हो रहा है और तीसरी बार जब वो करें हम अपना इतिहास बनाएंगे, हम इतिहास रचेंगे, तो क्या ये इतिहास ऐसा होगा कि उस इतिहास में ये लिखा जाएगा कि बुजुर्ग जो थे वो भूखे मर गए, जो दो ढाई सौ लोग रोज मर रहे हैं, क्या सरकार उनको ध्यान नहीं दे रही? ये तमाम ऐसे सवाल हैं और इन सवालों को लेकर के जो आपकी आपकी सोच है, जो आप आप इस उम्मीद में हैं कि ये 24 हमारे लिए एक ये साल पिछले साल की तरह नहीं होगा, ये साल पिछले उन तमाम सालों की तरह नहीं होगा जो बस लिस्ट में शामिल होते जाएंगे। ये साल जो है 24, वो जिस तरीके से सरकार कह रही है कि हम इतिहास रचेंगे, वैसे आप भी अपना इतिहास रचेंगे और इसके लिए आपको संघर्ष करना पड़ेगा। तो ये क्या वर्ष जो है ये संघर्ष का वर्ष है? क्या ये जो साल है ये आपकी सफलता का साल है? क्या इसमें आपको सफलता मिलेगी? क्या जो संघर्ष है जिसके लिए आप इतने दिनों से लड़ रहे थे उन तमाम चीज़ों पे आपको जीत हासिल होगी? ये सारे सवाल हैं और ये अभी 30 तारीख का और हम इंतज़ार करेंगे, उसके बाद देखेंगे सरकार जो है वो क्या निर्णय लेती है। और अगर सरकार कोई निर्णय नहीं लेती है तो जो EPS 95 के लोग हैं जो उसकी बढ़ोतरी के लिए लगातार लड़ रहे हैं, वो क्या निर्णय लेंगे?